नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुभाष, आप देख रहे हैं kya aur kaise। अगर आपका pan card खो गया और आप अपने pan card का नंबर भूल गए और आपको आवश्यकता है कहीं पे अपने पैन नंबर को भरने का, या आप खोए हुए pan card का रीप्रिंट मंगवाने के लिए, डुप्लीकेट pan card बनवाने के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो आप आसानी से अपना पैन नंबर जान सकते हैं। बस video के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, दिए हुए लिंक को क्लिक कीजिए और यहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाइए tin.nsdl.com/pan10/statustrack.html में। यहाँ पे आपको बस सिंपली कुछ डिटेल्स आपको भरने हैं, जैसे आपको अपना नेम भरना है और डेट ऑफ बर्थ। इसके बाद आप जान पाएंगे अपना पैन नंबर, और या फिर जो लोग अप्लाई किए हैं अपने न्यू pan card के लिए उनका pan card बना नहीं बना, मतलब डिस्पैच किया गया या नहीं किया गया, आप ट्रैक कर सकते हैं अपने पैन स्टेटस को। और आप ये भी जान सकते हैं कि किस कुरियर के थ्रू आपका भेजा जा रहा है और आपको कुरियर का यहाँ पे नंबर मिल जाता है। ओके फ्रेंड, तो चलिए यहाँ पे आपको सबसे पहले एप्लीकेशन टाइप दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आप पैन या टेन जिसके लिए किए हैं आप पैन पे क्लिक कर लीजिए। जो नया pan card बनवा रहे हैं वो एक्नॉलेजमेंट नंबर होता है, यहाँ पे इंटर कर दीजिए जो आपको मिला है। और अगर आपका pan card खो गया, आपने बहुत पहले बनवाया था, 2 साल 3 साल पहले, आपको जब पैन नंबर याद नहीं है तो एक्नॉलेजमेंट नंबर कहाँ से याद रहेगा। तो सिंपली आपको ये ऑप्शन पे क्लिक करना है नेम, और यहाँ पे आपको अपना लास्ट नेम इंटर कर देना है। जैसे मैं अपना लास्ट नेम इंटर कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं अपने कुछ डिटेल्स को हाइड करूँगा, सारा डिटेल, ताकि मेरा जो है लीक ना हो। ओके फ्रेंड, तो यहाँ पे मैं अपना नेम इंटर कर रहा हूँ और फर्स्ट नेम जो भी है मेरा मैं इंटर कर रहा हूँ, then middle name यहाँ पे करना है। ओके, अब ये जो सेक्शन दिख रहा है आपको, यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ भरना है, जो भी आपका इंटर करें, पहले डेट, फिर से मंथ, then year, year आपको यहाँ पे इंटर करना होगा। जब आप सारी डिटेल भर देंगे then आपको सबमिट पे बस क्लिक कर देना, आपके सामने सारा डिटेल्स आ जाता है। जैसे एक्नॉलेजमेंट नंबर आपका क्या है ऊपर में आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ओके फ्रेंड, यहाँ पे आपको परमानेंट अकाउंट नंबर आपका मिल जाता है, पैन नंबर। ओके, आप इस पैन नंबर को नोट कर लें और आप जो है रीप्रिंट के लिए आवेदन दे सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं या किसी भी साइबर कैफे में जाके या सिंपली जो भी CSC centre वगैरह हैं या पेन बनाते हैं उनके पास जाएं और आप अप्लाई कर सकते हैं रीप्रिंट के लिए, डुप्लीकेट pan card के लिए। ओके फ्रेंड, यहाँ पे आपको नेम मिलता है जो भी आपका है, कैटेगरी जो है, और यहाँ पे स्टेटस में आपको दिख जाता है your PAN card has been, देखिए यहाँ पे बता रहा है your PAN card has been dispatched on 14 March 2017 by speed post wide airway bill number, ये है bill number at the address for communication जो मेरा था वहाँ पे भेज दिया गया है। ओके फ्रेंड, तो यहाँ पे देखिए मुझे मिल गया, पता चल गया कि डिस्पैच हो गया और ये मेरा नंबर है, जिस कुरियर नंबर, बिल नंबर, जिससे मैं ट्रैक कर सकता हूँ कि कहाँ तक पहुँचा है मेरा pan card. तो फ्रेंड इस तरह से आप आसानी से जान सकते हैं अपने पैन नंबर को। और अगर आप जो है ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं घर बैठे अपने नए pan card के लिए या फिर मतलब खोए हुए pan card के लिए, तो वीडियो के नीचे जाइए, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा मेरे वीडियो का। उस वीडियो को आप देखें, वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आप ऑनलाइन किस तरह से नए pan card के लिए अप्लाई कर सकते हैं घर बैठे, वो भी आधार का यूज करके eKYC method से, जहां पे आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, ना इमेज, ना सिग्नेचर, ना एक्स्ट्रा कोई डॉक्यूमेंट, ना ही फिजिकली आपको कोई डॉक्यूमेंट इनकम टैक्स को भेजने की ज़रूरत है। सिर्फ अपने आधार नंबर को वहां पे इंटर करना है और आपको एक बार OTP आएगा आपके मोबाइल नंबर पे आधार ऑथराइजेशन के लिए, आपको जो है OTP enter करना है और आपका सारा डिटेल जो है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपके आधार नंबर से ले लेगा और आपका जो आधार में इमेज है, जो भी डिटेल्स है, वो डिटेल लेके आपका जो है pan card बन जाएगा और आधार में जो भी आपका एड्रेस मेंशन है उसी एड्रेस पे वो डिलीवर कर देंगे आपका pan card. ओके फ्रेंड, और इस प्रोसेस को अगर अपनाते हैं आप तो यहाँ पे आपका टाइम बच जाता है, कुछ भी अपलोड करने का ज़रूरत नहीं है, पहला बात। और दूसरा बात, 2 से 3 दिनों में ही आपका पैन नंबर जो है वो जनरेट हो जाता है, आपको पैन नंबर मिल जाता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक का बटन प्रेस जरूर करें और मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें सोशल मीडिया में, फेसबुक, व्हाट्सएप पे, ताकि जो लोग भूल गए हैं अपने पैन नंबर को जानना चाह रहे हैं, जिनका pan card खो गया है, वो इस वीडियो को देख के जान सकें, उनको एक हेल्प हो जाएगा। और इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल के साथ बने रहें। सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद, नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें और बगल में आपको एक घंटी दिखती है, उस घंटी को भी दबा दें ताकि आपको मेरे हर वीडियो की अपडेट्स मिले सबसे पहले और आप अपडेटेड रहें, नई नई चीज़ों को सीखते रहें। Okay friend, thanks for watching my this video.